हाई दोस्तों महिनूत यादो आध किस सेग्मेंट में आपको बताने वाला हूँ फोल्डर का कैसे डूप्लिकेट बनाते हैं मिन्स एक नाम के दो फोल्डर और विदाउट निम के फोल्डर कैसे बना जाता है साथ ही साथ आपको बताएंगे कैसे डॉकुमेंट को फोल्डर में बैक अप किया जाता है मैंने आपको पिछली सेग्मेंट में आपको बता दिया था कि जो हमारे सभी पेंडिंग कमांड है वो अगले नेक्स वीडियो में आपको बताएंगे जो मैं आपके सान में लेकर आ हूँ आप देख सकते हैं यहां पर हमारा जो कमांड है यह आप सभी कंटिक हमारा देख सकते हैं जो मैं पहले से आपको नेक्स्ट वीडियो में बता चुका हूँ, आज किसी वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, कि डुप्लिकेट फोल्डर and क्रियेट फोल्डर विदाउट नेम and how to backup document in folder, यानि फोल्डर के अंदर कैसे हम लोग document का backup बनाते हैं, तो बहुत सिंपल है, आप देख सकते हैं कि हमको कैसे duplicate folder बना दे, इसके लिए मैंने आपको सिंपल सा एक contact यहाँ लिख देखते हैं, जैसे आप देख सकते हैं, आपको सिंपल से क्या करना है, Alt plus 255, आपको Alt 255 code को पेस्ट करना है, I mean Alt बटन को होल कर रखे, आपको 255 को पेस्ट करिए, और उसको फिर ड्रॉप करिए, इस तरीके सा आपके सेम नाम के फोल्डर बन जाएंगे, जैसे कि duplicate folder बना सकते हैं, यही इस टेप आपका सेम इधर भी है, आप देख सकते हैं, हमने यहां से कॉपी करके इसके सामने पेस्ट कर दिया, जो आप विदाउट नेम के भी फोल्डर बना सकते हैं, आए देखते हैं, कैसे करते हैं, इसके लिए हमको डिक्स्टॉप पे जाना है, आप यहां पे राइट बटन के लिए निव फोल्डर बनाईए, तो आप यहां पे देखिए, जैसे कि मैंने यहां पे, स्याम नाम का फोल्डर बनाया हूँ, इस तरीके से दोस्तों हमको अगला फोल्डर बनाना है, ओ भी सेम स्याम नाम के ही होना चाहिए, तो आप देख सकते हैं, यहां पे, मैंने यहां पे अक्टिव किया, तो यह फोल्डर हमारा नहीं लेगा, इसके लिए हमें क्या करना होगा, मैंने आपको अभी जैस्ट आपको बताया, तो इसके लिए पहले आपको स्याम को टाइप करिए, इसके बाद आप कीबोर्ड की बटन से, जैसे आपको बता रहा हूँ, यहां पे आप देख सकते हैं, मैं यहां पे टाइप करके भी दिखा रहा हूँ, आप यहां पे देख सकते हैं, आपको सिम्पल से करना क्या है, इस folder को मैं rename करके दिखा रहा है आपको, मैं code भी लिख दे रहा हूँ आपको, simple से आपको यह करना है लिख ख騎 बोल्स रश कर दोट प्रों और ख्रॉल्ट कर दोुकमरे खि på कर दे।ूध इसा हूँ फिर oldu. कि आप देख सकते हैं आप अल्ट बटन को वोल करें रखिंगी है इसके बाद आपको 255 को हो करना है तो आप यहां पर हमको तरके दिखाते हैं तो तो सिम्पल से मानिन स्याम नाम का फॉल्डर दुबारा बनाया तो यहां पर हमने आल्ट बटन को में फॉल्डर खा और 255 को प्रेस करके आप भॉब कर दिजिए तो आप देख सकते हैं यहां पर बहुत सिंपल सा एक नाम के मेरा दो फॉल्डर बन गए आप इसकी पर देख लिए इस तरीके से इस code के माधियम से आप सेम नाम के फोल्डर बना सकते हैं अगला मेरा जो कमांड है वो है विदाउट नेम के फोल्डर उसमें भी इसी code का इस्तमाल करना है इसके बाद हम आपको बताएंगे कैसे डॉकुमेंट का बैकप फोल्डर के अंदर बना जाता है जी हाँ आए देखते हैं डेक्स्टॉप के उपर आपको नियू में जाना है आप यह फोल्डर को बनाया आपको इस फोल्डर को डिलीट कर देना है जैसे आप बाहर क्लिक करेंगे वापस हुआ आ जाएगा ती इसके बिदाउट नेम के फोल्डर हमारे रेडी हो गया तो बहुत आसान है तो दोस्ती यह था हमारा प्रेटिकल बेसिक अब अगली वीडियो में आपको मिलेंगे नए चेप्टर के साथ जिसमें हम वर्क बेस पे चलते हैं किस तरीके से ऑफिस्यल वर्क किया जाता है अभी तक यह सबही हमारे कमांड थे बेसिक इसके साथ साथ अभी हमारा एक कमांड और वह भी आपको बताते हैं कि कैसे हम लोग टॉकूमेंट का बैक आप फोल्डर के अंदर बनाते हैं आपको बहुत सीम्पल है जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने कोई भी डॉकुमेंट ज आप इसे ओपन करें और इसमें आपको राय पॉटन करके आपको पेश्ट कर देना है तो दोस्ते इस तरीके से देखिए स्याम नाम को जो मेरा फोल्डर था उसके अंदर हमारा यह फंसन की कि जो मेरा content record है वो हमारा backup बन गया आप देखना चाहते हैं तो आप इसमें देख सकते हैं बहुत common है और यह हमारा स्यम अकला जिसके अंदर नहीं है आप इसमें भी बनाना हो तो simple है आप इसको open करिए copy आपने अलड़ी किया है आपको simple सा paste कर देना है जैसे मैं cut कर रखा हूँ पहला मेरा जो बना without name का फोल्डर आपने देख लिया तो मेरा बना हुआ अपके सामने हैं यहां से खोल कर सकते हैं तो दोस्ती इस तरीके से होगे आपको document को कैसे हम फोल्डर के अंदर बैका बनाते थे तो यह था दोस्तों आज का हमारा segment अब अग नय है तो आप प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें जिससे हमारा वीडियो आप तक मिलता रहें तब तक के लिए बाइबाए